नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वैकेंसी है आरबीआई सिक्योरिटी गार्ड भर्ती 2021 को लेके। दोस्तों आप सभी को पता होगा आरबीआई जो है हाँ, वह एक नई वैकेंसी जो निकाली है वह सिक्योरिटी गार्ड के लिए है दोस्तों, टेंथ पास के लिए। फ़ी जो है यहाँ पे पचास जो है रुपया रखा गया है, फिफ्टी रुपीज़ ओनली यहाँ पे है। और All India जॉब है, अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है आपकी वह पैंतीस हज़ार से स्टार्ट होने वाली है। Apply online होगी दोस्तों। आप सभी को पता होगा Reserve Bank of India के बारे में, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वैकेंसी है। अगर आप सब इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैं आपको सभी जानकारी वीडियो में दे दूंगा दोस्तों। कहाँ से आपको अप्लाई करना है, किस तरह से आपको अप्लाई करना है, वो सभी जानकारी मैं देने वाला हूँ दोस्तों। आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस करिए, क्योंकि इसी तरह की जो खबर आपको पहुंचाते हैं तो उसके लिए आपके पास नोटिफिकेशन पहले से जा पाए दोस्तों। तो चलिए आपको लेकर चलते हैं आगे और सभी जानकारी आपको वहां पे देते हैं दोस्तों। आगे बढ़े उससे पहले एक और चीज़ बताना चाहूँगा। ये जो आरबीआई सिक्योरिटी गार्ड की जो ऑनलाइन फॉर्म है 2021 की, वो यहाँ पे कहा गया है कि Reserve Bank of India RBI are invited online application form for post security guard. Interested candidates complete all eligibility criteria and apply online form application form. Before you apply online application form form please read full notification, जिसका लिंक मैंने जो आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब दोस्तों हम लोग सबसे पहले जो है इसकी IMPORTANT DATE देखने वाले हैं, ठीक है। जो IMPORTANT DATE है इसकी, सबसे पहले एप्लीकेशन जो आपकी स्टार्ट हुई है वह 22 जनवरी 2021 से हुई है। Last Date जो है इस फॉर्म के लिए वह है आपका जो है वह 12 February 2021 और Last Date जो है fee payment करने का वो भी आपका जो है वह 12 February 2021। Admit Card बहुत जल्द आपकी जो है वह दी जाएगी। एग्ज़ाम पैटर्न मैं आपको बता दूंगा, वैसे बता दूं इसकी जो एग्ज़ाम वह February के लास्ट या मार्च के जो है आपको जो है मिडिल में देखने को मिल सकती है 2021 में ही। अब बात करते हैं APPLICATION FEE की, तो आप General, OBC या EWS कैंडिडेट हैं तो आप पचास रुपया payment, payment जो है वो कर सकते हैं, fee payment कर सकते हैं। EWS या SC ST से है तब भी आपको जो है यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ जो है fee payment करना होगा। पे एग्जामिनेशन फ़ी जो है online debit card, credit card, net banking के माध्यम से आप हमें दे सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी गार्ड के लिए जो पोस्ट है अनरिजर्व के लिए एक सौ तेरह, ओबीसी के लिए दो सौ पैंतालीस, दो सौ नहीं है सिर्फ पैंतालीस है, फोर्टी फाइव, EWS के लिए यहाँ पे अट्ठारह, एससी के लिए बत्तीस और एसटी के लिए यहाँ पे तैंतीस। जो भी कैंडिडेट टेंथ पास हैं वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज यहाँ पे जो है आपकी, ठीक है, वह रखी गई है ट्वेंटी फाइव ईयर्स और आपकी एज की कैलकुलेशन की जाएगी one one two thousand twenty one, ठीक है। अब यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दोस्तों जो ये ऑफिस जो है वाइज वैकेंसी डिटेल दी गई है कि आपकी जो है कहाँ कहाँ किस स्टेट में आपकी जो है ये आरबीआई की ब्रांच है, वहाँ वहाँ दी गया है। यहाँ पे अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, कानपुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, नागपुर और न्यू दिल्ली। उसके बाद दोस्तों पटना और यहाँ पे जो है देख सकते हैं जो आपका है तिरुवनंतपुरम, तो वहाँ पे भी आपका जो है तिरुवनंतपुरम में भी आपका पोस्ट यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने स्टेट वाइज। और देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं एक बार फिर से आपको क्वालिफिकेशन बता दूँ, जो भी कैंडिडेट टेंथ पास है, ठीक है, किसी भी बोर्ड से किसी भी इंस्टीट्यूट से तो अप्लाई कर सकते हैं। साथ में अगर वो Ex Servicemen है, ठीक है, तो वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो कैंडिडेट Ex Servicemen है, यहाँ पे जो है आपको बताया गया है, ठीक है। और यहाँ पे जो एक्सपीरियंस के लिए जो ओनली Ex Servicemen, यहाँ पे आपकी कोई ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी, क्योंकि आप सभी को सिक्योरिटी गार्ड, अगर आप Ex Servicemen किसी फोर्स में तो आपको अच्छे से पता होगा किस तरह से वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड की जो है वह जॉब होती है। मिलिट्री सर्विस अगर आपने किया है, एलिजिबल है, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें थी। इसकी जो है सिलेक्शन प्रोसेस वो होगी आपकी ऑनलाइन एग्ज़ाम और यहाँ पे इंटरव्यू के माध्यम से आपकी वह ली जाएगी, सिलेक्शन की जाएगी। आपको जो है जहाँ से आप अप्लाई करोगे उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। इस जो है वह वीडियो का नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियल, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाते जाते जरूर चेक कीजिएगा दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।